आप सब्सक्राइब चलिए तो पड़ते कलम पड़ रहे थे प्रॉपर्टीज ऑफ मैगनेटिक फिल्ड क्या हुआ करती है तो यस्टरड़े हमने आपको एक लाइन बताए कि मैगनेटिक फिल्ड जो होती है वो नौर्थ पॉल से निकलती है और ठूद अधा साउथ फोल ये यह क्लोज लूप बनाती है याद रखना यह टर्मिनेट नहीं होती है यह ओपन लूप नहीं बनाती है ये खिनो ये सपर्शति ऐगागी, पार ये स्वास्ति अधा मैगनेटियोड फिल्ड फिल्ड पीजोड़ पिल्ड दर् साउद यह Ona suspect साउद के प्रेंडिक फिल्ड फिल्ड अ ऩ्डियों होती है आप जितनी हमे और फिल्ड आप और जितनी लेस करन देंगे उतना कमजोर वाला मेगनेटीक फील बनेगा second point पड़ो बिटा the magnitude of magnetic field produced by electric current decreases with increase in distance and vice versa the size of concentric circles of magnetic field lines increases with the distance from the conductor which shows that magnetic field decreases with distance हाँ यह जो second पॉइंट कहा जा रहा है यह सारे point जो है और स्टर्ड के उस experiment के बारे में बात कर रहा है जो हमने कल वो experiment बताया था आपको कि magnetic field जो होता वो current के साथ कैसे vary होता है तो यदि हम second point की बात करें तो आप दे देखा होगा कि यह conductor है यह conductor है conductor के पास में जो lines of forces होती तो बहुत crowdy area होता था मतलब यहाँ पर अगर पास में देखा जाए तो B जो होता था बहुत हाई हुआ करता था इधर का magnetic field बहुत हाई होता था अगर दूर जाने पर जो छले थे वो बड़े बड़े बने जा रहे थे इनके बीच का जो gap था वो बढ़ता जा रहा था मतलब यहाँ पर gap बहुत कम था मतलब field strong था और यहाँ पर इनके बीच की जो crowdness थी वो कम होती जा रही थी और gap बढ़ता जा रहा था इसका मतलब यहाँ पर B कहा है बच्चों strong या weak weak strong दूर जाने पर B strong क्यों हो बेटा पास में जाके lines of forces पास में strong थी ना ज़्यादा थी lines of forces तो पास में field strong रहेगा दूर जाने पर weak हो जाएगा हाँ या ना है सर्थ ओके मतलब radius बढ़ने के साथ साथ B की value क्या होती है कम होती तो copy में लिखिए B is inversely proportional to R मतलब अगर distance बढ़ेगी तो field जो हो जाएगा क्या हो जाएगा कि कम होता जाएगा ठीक है ना तो distance जो है अगर distance जाओगे तो field weak होता जाएगा ठीक है बटा चलिए अब बात करते हैं swollen wide की swollen wide में देखिए magnetic fields lines are always parallel to each other बटा magnetic field lines parallel to each other किस field की बात हो रही है बटा लिख लो यह uniform field की बात हो रही है uniform field में lines हमेशा parallel होती है sub field में नहीं होती है uniform field में जो होती है lines of forces magnetic field lines are always parallel to each other अच्छा एक चीज है कि अगर parallel to each other बेटा uniform में होती है ठीक है ठीक ना parallel to each other जो है तरीके से uniform में होती है uniform magnetic field और कल मैं ने बताया था कि जो solenoid आपने पढ़ी थी solenoid के अंदर जो field आया था वो कैसा आया था uniform आया था यादे बच्चों यह सर आया था यह स्वाइट के अंदर का जो field मिला था वो कैसा मिला था आपको uniform मिला था तो solenoid के भीतर का जो field होता है that is uniform next no two field lines or cry and cross each other तो बताया था मैंने कि दो field line कभी भी आपस में एक दूसरे को cross नहीं कर सकती done done sir तो यह हैं आपकी magnetic lines of forces की properties these are the properties of magnetic field lines अब अगला topic है हमारा force on a current carrying conductor किसी current carrying conductor पर लगने वाला force हाँ समर्थ अब ठीक है विटा हाँ सर ओके विटा चलिए तो टॉपिक स्टार्ट करें टॉपिक नमबर 14 force on a current carrying conductor तो force on a current carrying conductor एंद्रे मेरे MPR ने इस force को पता लगाया था यह इनका यह दिया है 1775 से अठार स्टिस suggested that the magnet also exert an equivalent opposite force on current carrying conductor तो कर क्या रहते ध्यान से देखो बच्चों यहाँ पर एक rod लगी हुई है यह एक rod लगी हुई है अब यह rod लगी हुई है इन्होंने क्या किया यहाँ पे से एक तार लपेटा और यह तार को ले गई इधर यह यहाँ गई है तार और दूसरे पार्ट से यह वाला end बांधा और यह है अब देखिए ध्यान से यह बैटरी का प्लस टर्मिनल लगाया और यह बैटरी का माइनस टर्मिनल लगाया तो प्लस और माइनस से जैसे current करोगे तो क्या flow होगी current flow होगी किस direction में current flow होगी मैं red color से शोग करता हूँ यह देखे कुछ इस direction में current flow होगी ऐसे अंदर से कर जाएगी जूई और फिर यह जो current है यह इधर से आते हुए circuit complete कर देगी बोलो बच्चो yes की no yes sir okay यह circuit complete करेगी extra बात क्या है यहां पर ध्यान से देखो बच्चो एक आपके पास में यहां पर एक horseshoe magnet लगाया गया उसके बीच में इस current conductor को लटका दिया गया है तो यह आपके पास green color का horseshoe magnet में show कर रहा हूं तो यह horseshoe magnet जो है dark green color का यह दिखाए देगा आपको yes yes यह horseshoe magnet है यह इसका North Pole है और यह सका South Pole है दिखाए बच्चो नी उपर की तरफ North Pole है नीचे की तरफ South Pole है इसकी बीच में अपना conductor जो है रखा हुआ है तो आपको मैंने बताया था कि जो conductor होता है उससे current जाएगी तो conductor से current जाने में भी क्या develop होगा उसके चार तरफ magnetic field होगा बोलो होगा की नी होगा और इसमें यहां पर North Pole है और इसमें यहां पर South Pole है तो North और South की वज़े से भी एक field transmit होगा होगा की नी होगा हां सर हां तो मतलब कुल मी लाकर कि यहां पर कितनी field होगा है बताइए एक field होगा है यहां पर की दो field होगा है अब दो field होगा है अब दोनों field लापस में क्या करेंगे इंट्रेक करेंगे जिसकी वज़े से क्या लगेगा force लगेगा clear है और उस force की वज़े से यह जो rod है current carrying rod है aluminium की यह जो हो जाएगी इससे displace हो जाएगी समझ में आया तो कैसे displace होगी मैं थोड़ा सा diagram आपको बना के दिखाता हूँ जैसे यह magnet रखा हुआ है और इसके बीच में आपने एक rod लटकाई थी तो यह rod जो है बेटा यह आईदर उस तरब भाग जाएगी या बाहर की तरब भाग जाएगी समझ गया ना और यह move करने लगेगी ऐसे ऐसे तो आप क्या हो रहा मतलब यह force लग रहा है इस पर क्या लग रहा है force लग रहा है clear हो गया पढ़ो स्वास्ती पढ़िए we will observe we will observe that the rod will displace that is the rod will experience a force when it is placed in a perpendicular direction to its length हाँ अब एक सी सुनना एक मिनट बेठा अब देखो जो rod की length है actually मतलब जिस तरफ उसमें current जाती है उसी तरफ उसकी length आनी जाती है तो जैसे यह current जा रही है सामने की तरफ तो rod जो है ना इसके perpendicular direction में तो आप feel करो perpendicular direction का होगी या तो इधर की तरफ perpendicular यह 90 degree angle बनाते हुए या इधर की तरफ perpendicular यह 90 degree angle बनाते हुए तो rod दो cases में either move करीगी या तो इधर की तरफ आ जाएगी या इधर की तरफ आ जाएगी समझ मैं आया है Yes sir Perpendicular to the length तो समर्थ याद रखिएगा कि force पूछा जाएगा तो force कैसा लगता है बिटा Perpendicular to the length लगता है और length की direction क्या होती है direction of current लिख लो direction of length लिजाती है वो current की direction में ही लिजाती क्लास 12 में आप लोग और अच्छे से पढ़ोगे कि जो direction of length होती है direction of current होती है force direction of length पढ़ो बिटा first point the direction The direction of the exerted force will be reversed if the direction of current through the conductor is reserved reversed if we change the direction of field by into changing the two poles of the magnet again the direction of exerted force will change therefore the direction of exerted force depends upon direction of current direction of magnetic field exactly तो यह जो जो नहीं मतलब दो जीजों पर आप वोई force की direction depends करती है एक current की direction क्या है और दूसरा जो है magnetic field की direction क्या है ठीक है बोलो आ गया समझ में अब हम जानेंगे कि यह force किस direction में लगता है इसको हम समझेंगे कि force जो है कैसे act करेगा ठीक है बच्चों देखिए हम समझते हैं कि यह force कैसे act करेगा अब इस force के act को देखने के पहले मैं वह आपको visual दिखा देता हूं पिक्चर दिखा देता हूं जिससे आपको थोड़ा सा समाज में आ जाएगा की force कैसे लगता है इससे हम लोग को clear हो जाएगा थोड़ा सा चलिए दिखते हैं स्टार्ट हो जाएगा शायरी देखिए अभी ये conductor जो है इस पर आपने current flow नहीं करी है तो ये जो conductor है बड़े आराम से जो है वर्टिकल पोजीशन पर ये घूम रहा है ठीक है ना ये आराम से ऐसे जो है लटक रहा है देखिए ये रहा है बोलो आगया बच्चो समझ में clearly देखो धेल डूल रहा है बड़े आराम से की नहीं दिख रहा है अब देखना एकदम से जैसे current आपन करोगे एकदम से current आपन करोगे ये रखा है बेटा होर्शू मैगनेट की बीच में ये देखो ये होर्शू मैगनेट का ये ऊपर वाला पार्ट है और ये होर्शू मैगनेट का नीचे वाला पार्ट है ये देखो जैसे ही आपने करेंट फ्लो स्टार्ट करिये यहां पे तो यह जो conductor है, current सीधे एक direction में चला गया, मतलब इसमें force लग रहा है The conductor swings to one side हाँ, अगर हम current की direction flow के change कर देते हैं, पॉजिटिव बैटरी को निगेटिव कर देते हैं और निगेटिव को पॉजिटिव कर देते हैं यह देखो, current की direction conductor की दूसरी हो गई दिखा बच्चों clearly? Yes sir हाँ, तो यहाँ पर direction change होगी Okay, तो इस तरीके से यहाँ पर electromagnetic force की वज़े से यह swing हो रहा है अब हम जानने की कोशिश करेंगी कि हम इस force की direction कैसे निकालेंगे इस force की direction निकालने के लिए हम लगाते हैं बच्चों, flaming left hand rule flaming left hand rule क्या कहता है, flaming left hand rule कुछ इस तरीके से है इसको समझने के लिए मैं आपको एक diagram मना रहा हूँ अगर आपके पास कोई conductor जो है, current carrying conductor किसी magnetic field में रखा हुआ है यह देखो बच्चों, यह magnetic field है आपके पास में ओके यह आपके पास में इस तरीके का magnetic field है यह magnetic field है, ओके और आपके पास जो conductor है वो conductor जो है, मालो उपर से लेके नीचे की तरफ यह उखा हुआ है अब इसमें current flow क्या हो सकती है, अब इसमें current flow हो और ही मालो यह direction, डाउनवर्ड है बच्चों यह downward current की direction है, ठीक ना, तो आपको निकालना है इस पर force कैसे होगा तो बच्चों अपने mobile को, क्योंकि अपने mobile में यह laptop screen में आपके तीन fingers हैं left hand को, सबसे पहले left hand निकालो, और left hand की तीनो fingers, मतलब अपना जो first finger है, four finger जो आपकी four finger है, और उपर की तरफ अंगूठा, उपर की तरफ अंगूठा, और इधर की तरफ यह जो middle finger है यह तीनों को ऐसे arrange कर लो, बोलो हो गई arrange की नहीं हुई? अब देखो अपनी जो four finger है, आपकी four finger जो है, वो कहलाएगी magnetic field B ठीक ना, four finger जो है, magnetic field कहलाएगी, और यह जो कहलाएगी बेटा, यह कहलाएगी current, ओके, current So this is magnetic field B, और यह है current, तो एक काम करो, अपनी finger को, पहली वाली finger को ऐसे रखो जो आपकी four finger है, देखो ध्यान से, इस direction में, four finger को, रख लिया, क्योंकि देखो मेरा magnetic field इस तरफ जा रहा है, जा रहा है ना बेटा, और जो आपकी middle finger बेटा, उसको बिल्कुल नीचे कर दो बेटा, ऐसे चली जाएगी, बिल्कुल नीचे, चली गई की नहीं गई, yes sir, ओके, yes sir, यह देखो बेटा, देखो current की direction है, यह किसकी direction है, current की, तो आप ध्यान से देखो, जो आपका अंगूठा है, वो आपके उपर की तरफ आ रहा होगा, है ना, अ किसकी direction है, बिटा, यह force की direction है, समझ में आया, हाँ sir, हाँ, मतलब magnetic field और current की direction, यह perpendicular direction में क्या लगता है, हमेशा, force लगता है, हाँ बेटा, बोलो, force means, if मैं देखो, तो मेरे side आएगा, हाँ, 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 आपकी side आएगा, मतलब ही conductor जो है, उचल करके आपकी तरफ आने की कोशिश करेगा, ठीक है, yes sir, हाँ, चलिए, तो यह देखिए, तो इसमें तीन logic लगते हैं, बेटा, इसमें लगता है, father, mother, child का concept लगता है, F for force, M for magnetic field, okay, and C for child, child मतलब current, M for magnetic field रहेगा, C for child रहेगा, तो force रहेगा, आप दो input दोगे, क्या-क्या दोगे, आप field दोगे, और current दोगे, और आपको बदले में क्या मिलेगा, force मिलेगा, ठीक है ना, बदले में आपको force मिलेगा, तो देखे, M for mother, mother का मतलब force की, M for mother, ठीक ना, F for father, और C for child, एक मिनट, रुख जाईए, इसमें लोगों ने कुछ दूसरे तरीके से, मैं तो अलग ही बताता हूँ, force means direction of motion, ठीक है, ठीक है, ठीक है, no problem, okay, and yes, देखिए, मैं जो है, मैंने थोड़े से अलग नाम दिये है, इन लोगों ने अलग नाम दे दिये है, ये F for father को field बोलते है, मैं बिल्कुल ऐसा नहीं कहता हूँ, है ना, F for, M for, M for motion ले रहा है, मेरे changes हो गए, तो आप जो मैंने आपको बताया है, आप उस वाले rule को रखिए, इस वाले rule को आप भूल जाईए, इस rule से आप जो है, कोई मतलब मत रखिए, क्योंकि ये वाला rule आपको confuse करेगा, ठीक है ना, तो जो मैंने आपको, मैंने आपको ये बताया है, कि अगर, देखिए, अगर आपके पास में करेंट की direction है, ये करेंट की direction है, ये आपका magnetic field का direction है, तो इन दोनों के perpendicular आपका किसकी direction आएगी, force की, force को बोलते हैं direction of motion, क्योंकि जिस तरफ force लगेगा, आपका, जो rod है, जो conductor है, वो वही move करेगा, clear हो गया बच्चों, clear हो रहा, yes sir, yes, yes, पढ़िए, पढ़िए स्वास्ती, according to this rule, according to this rule, stretch thumb, forefinger and middle finger of your left hand such that they are manually perpendicular, mutually perpendicular to each other, if forefinger represent direction of magnetic field and middle finger represent direction of current, then thumb will point in the direction of motion of force acting on the current, exactly, exactly, तो मैंने जो बताया, वो ही, यहाँ पर बिल्कुल, बिल्कुल, क्लियर लिखा है, कि आपकी जो four finger है, वो direction of magnetic field, मतलब M for mother मैंने बोल दिया, okay, M for mother magnetic field, और अगर आपका जो यह four finger है, direction of magnetic field है, और आपकी जो middle finger है, वो direction of current है, है ना, current मतलब child, तो जो आपका अंगूठा आएगा, वो force की direction को convey करेगा, वो बतायेगा कि force कहां लग रहा है, clear है बच्चों? Yes, sir. Yes, sir. So this is called flaming electric rule, यह बहुत important है, अब electric motor पढ़ते हैं, और electric generator पढ़ते हैं, दो हमारे पास device हैं, एक का नाम है electric motor और एक का नाम है electric generator, आपके सबके घर में motor होंगी, सबके घर में पानी को pump करने के लिए motor का आप इस्तिमाल करते हैं, वोटर को pump करने के लिए आप motor का use करते हैं, तो उसको हम बोलते हैं electric motor, आईए देखते है इलेक्ट्रिक मोटर क्या होती है आप इलेक्ट्रिक मोटर अपने घर में मोटर चलाते हैं तो आप क्या करते हैं आप उसमें इलेक्ट्रिसिटी का स्विश अन करते हैं मतलब करेंट देते हैं उके करेंट देते हैं उसके अंदर मैगनेट लगे होते हैं हर चाह Deb Vorteil को अब है यहां पर हम्हें पर दे रहे हो इसको आप एलेक्ट्रिक एनरजी और बदले में आप इसे काम ले रहे हो नोट काम का मतलब कोई अनरजी mechanical energy so the device that convert electric energy into the mechanical energy is called electric motor साथ में आया बेटा यस सर यस तो ऐसी device जो electric energy को mechanical energy में convert करती है इसे हम electric motor कहते हैं स्वास्ती पढ़िए electrical energy electrical energy is converted into mechanical energy by using an electric motor electric motor works on the basis of rules suggested by Mary Ampere and Fleming's left hand rule in an electric motor a rectangular coil is suspended between two poles of magnetic P the electric supply to the coil is connected with a commutator commutator is a device which reverses the directional of electric current through a circuit चलो ठीक है बिटाई आप mute कर लो यहां से समर्थ पढ़ लेंगे ओके समर्थ पढ़िए in an electric motor से पढ़ो in an electric motor a rectangular coil is suspended between the two poles of a magnetic field the electric supply to the coil is connected with a commutator commutator is a device which reverse the direction of flow of electric current through a circuit when when electric current is supplied to the coil of electric motor it gets deflected because of magnetic field as it is as it reaches the half way the split ring which acts as commutator reverses the direction of flow of electric current reversal of direction of current reverses the direction of force reverses the direction of force acting on the coil reverses the direction of force acting on the coil continuation of this process keeps the motor and rotation in commercial motors with a large number of turns of conducting wire in charge of magnetic field produced by power major exactly exactly what अब देखिए काफी सारी चीज़ यहां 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 यह वन बाई वन हम इसको देखते हैं बिटा electric motor होती उसमें एक rectangular coil हुआ करती है जिसको हम दो magnetic pole के बीच में सभाल करके रख देते हैं तो देखो यह जो है दो आपके magnetic pole देख रहा है यह बेटा left वाला है north वाला pole ओके और जो right वाला है यह south वाला pole है कैसा commutator इसका पूरा नाम होता है बिटा split ring commutator यह क्या करता है यह current की direction बदलने का काम करता है है ना जैसे यह पूरा पट्टा यह पूरी जब coil है आधा cycle घूमती है तो यह वाला जो part है यह इधार आ जाता है और right वाला जो है left में चला जाएगा मतलब यह वाला यहां चला जाएगा और यह वाला यहां आ जाएगा बोलो आया समझ में कि नहीं आया yes sir हाँ इसके कहने का मतलब यह हुआ बेटा कि जो अभी plus में touch है वो आ करके बेटा minus से touch हो जाएगा बाद में हो लो हाँ हाँ सर और जो minus से touch है वो plus से touch हो जाएगा हो जाएगा ना yes sir हाँ मतलब plus वाला minus को चला जाएगा तो यह क्या करता है यह direction बदलने का काम करता है अब देखो बेटा कैसे काम होगा ध्यान से देखो यह देखो magnetic field कहा जाएगा north to south यह not to south है current की direction देखो बेटा अगर यह plus है और यह minus है तो current कहाँ चलेगी positive to negative to यह देखो current इधर आ रही है अभी अभी मैंने पढ़ाया है यह है direction of field इसके perpendicular है direction of current तो बताओ force कहां लगेगा flaming left hand rule से उपर की तरफ लगेगा कि नहीं लगेगा लगेगा कि नहीं लगेगा आप लगा करके देख लो अपने हाथ का left hand निकालो left hand में बेटा इस तरफ लिए अपना लिए field की direction यह लिए field हाँ आना सामने की तरफ current ले लो बेटा सामने की तरफ current ले ली आई ले ली तो बताओ आपका अंगोठा उपर की तरफ भाग रहा की नहीं भाग रहा हाँ sir तो आपका अंगोठा उपर की तरफ आएगा तो यह क्वाइल रोटेट होना सुरू हो जाएगी कि नहीं हो हाँ sir हाँ तो यह वाला प्रट ऊठे का उपर और यह वाला परट कहा जाएगा नीचे जाएगा, तो इस तरीके से कोई घूमना सुरू कर देगी, समझ में आया? ये सरा तो ये कहलाता पेटा, इलेक्टरिक मोटर, ये डाइग्राम बनाने को आता है है न, अब ये याद रखना पेटा ये क्या होते हैं, कार्बन के ब्रशेश ये conductor conduction करने का काम करते हैं ओके metal और graphite carbon brushish contact ये brushes जो होते हैं या तो ये carbon के carbon के ये metal के बनाये जाते हैं बट ज़्यादा prefer होते हैं बच्चो carbon की ये brushes ओके चलिए तो अब अब जो है हम बात करते हैं Michael Faraday की ठीक ना अब यहाँ पर आचुका हमारा motor वाला part खतम हो गया है तो magnetic effect का पहला part यहाँ पर खतम हो जाता है अब यहाँ से magnetic effect का दूसरा वाला part जो होता है वो शुरू होता है ठीक ना मैं आपको थोड़ा सा दिखा हूँ motor यदि मेरे को यहाँ पर मिल जाए तो मैं थोड़ी सी आपको दिखा दूँ की motor कैसे काम करती है चलिए शायद यह वीडियो दिखा है यह देखो बेटा यह coil है यह north और south के बीच में घूम रही है यह carbon का brush है और यह पीतल का split ring commutator आपको दिख रहा है दिख रहा बच्चों यहाँ बच्चों यहाँ पर जो है coil को powerful बनाने के लिए इसको तीन पार्ट में अटेच किया गया है जितने ज्यादा क्वाइल बनागे उतनी ज्यादा आपकी motor जो है strong बनेगी उतनी अच्छी motor बनेगी चलिए तो यह थी आपकी electric motor इस तरीके से electric motor जो हुआ करती है काम करती है ठीक है बच्चों सर जितनी ज्यादा पारफुल रही हो अगर अगर आप नंबर ऑफ टन्स बढ़ा रहे हो तो जो फोर्स होगा वह जबरदस्त बढ़ जाएगा समझ में क्योंकि magnetic field जो होता है करेंट के साथ नंबर ऑफ टन्स पे डिपेंट करता है अगर आपके नंबर ऑफ टन्स जादा है तो वो मोटर जो होगी वो पावरफुल बनेगी फोर्स बहुत ज़्यादा देगी क्लियर यस चलिए तो यह हो गया अब बात करते हैं बचो इस चप्टर के सेकेंड पार्ट की जिसका नाम है इलेक्ट्रो-मेगनेटिक इंड़क्शन तो अब भी आपने इसके फस्ट पार्ट में क्या देखा आपने फस्ट्ट पार्ट में ये देखा कि आपके पास करेंट थी और करेंट से आपने क्या डवलब कर लिया magnetic field बोलो यहीं develop किया कि नहीं किया और second part में क्या था second part में था second ये काम किस ने start किया था औरस्टर्ड ने second part में Michael Ferrade ने क्या किया Michael Ferrade के पास magnetic field था चुम्बक था और उन्होंने चुम्बक को इस्तमाल करके उन्होंने current develop कर दी ठीक ना तो करेंट का इस्तमाल करके magnetic field बना दिया और Michael Ferrade ने क्या करा magnetic field को इस्तमाल करके current को develop कर दिया yes or no yes sir तो ये जो process कहला गई total overall process second वाली process को नाम दिया गया electromagnetic induction क्या नाम दिया गया electromagnetic induction ठीक ना इलेक्ट्रो मतलब इलेक्ट्रो मतलब electric current magnetic मतलब magnet induction मतलब दोनो एक दूसरे की वज़े से develop होते हैं है ना electric magnet को induce करेगा मतलब एक दूसरे के दोनो मतलब पता नहीं है कि मुर्गा पहले आया कि अंडा पहले आया ऐसी वाली system हो रही है कि पहले मुर्गा आया कि पहले अंडा आया वाली system हो रही है मुर्गी मतलब मुर्गा नहीं बोलना था मुझे तो यहां पे ऐसा वाला system हो रहा है तो चलो पढ़ो हो यहां पे स्वास्ती Michael Faraday तो आपको मैं इन शॉट क्योंकि अभी आपको इतना जादा नहीं पढ़ना electromagnetic induction केवल आपको थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए तो मैं आपको इतना बता देता हूँ कि मान लीजे यह कोई magnetic field जा रहा है और आप इसके अंदर किसी magnetic field के अंदर इस किसी conductor को जो है ले करके आ रहे हैं और इस conductor को आप आंगे पीछे मूव कर रहे हैं इसको आंगे भी कर रहे हैं पीछे भी कर रहे हैं मतलब हाथ से पकड़ करके इसको आप आँगे पीछे आँगे पीछे मूव कर रहे हैं तो बच्चो इस conductor में current develop हो जाएगी यस इस conductor में current develop हो जाएगी जैसे आपकी गाड़ी में two wheeler में current बनती है समझ गये ना अगर आपकी गाड़ी की बैटरी खराब भी हो जाती फिर भी आपकी गाड़ी की light जलती है वो यहीं होता है आपकी गाड़ी में coil लगी होती है magnet की और उसके अंदर होता है electromagnetic induction जिसकी वज़े से current develop होती रहती है this is call electromagnetic induction, clear? अब बात करते हैं galvanometer बिटा एक छोटी से device होती है जो बहुत छोटी से छोटी current को भी detect कर लेती है circuit में हलका सा जो current आएगा कुछ milliampire का भी current आएगा उसको ही detect कर लेगी भाई मेरी voice स्वास्ती मेरी voice break हो रही क्या? नो सर्थ बिटा आपकी तरफ network कमजूर है बिटा एक बार फिर से left हो करके add हो जाओ सर अब ठीक है अब आकाश clear है समझ में आ रहा है येस सो galvanometer की में बात कर रहा था galvanometer क्या होता है? एक device होती है जो बहुत small current को detect कर लेती है circuit के अंदर इसको हम बोलते हैं galvanometer पढ़िए स्वास्ती galvanometer इसको कैसे रिप्रेजन करते हैं galvanometer को इसमें बीच में काटा हुआ करता है इसमें बीच में आपन जो है G से इसको बना दिया करते हैं इसको अपन यहाँ पे G से शो कर दिया करते हैं इसको हम G से शो करते हैं और current की direction जो होती है राइट और लेफ्ट accordingly चेंज हुआ करती है राइट और लेफ्ट current की direction के basis पे चलिए अब पढ़ते हैं electric generator ठीक है ना? अगर circuit में कोई current नहीं है मतलब I equals to zero है तो galvanometer बिल्कुल बिंदास बीच में रहेगा ओके galvanometer को कैसे शो करते हैं बच्चों? यहाँ पे G लगा करके शो करते हैं galvanometer तो याद रखेगा galvanometer क्या करता है? galvanometer current को measure नहीं करता है current की presence को detect करता है समझ में आया ना? यह यह नहीं बताएगा कि कितनी strong current है यह किवल यह बताएगा कि current है या नहीं है आगया समझ में? तेर चली अब बात करते हैं बच्चों electric generator electric generator क्या है? अभी मैंने आपको बताया electric motor बिल्कुल उसका ultra जो होता है वो होता है electric generator ओल्ट्रिक motor का ultra हुआ करता है electric generator electric motor आपने क्या देखा? electric motor में हाँ current देते थे बदले में काम लेते थे रही कह ना? मतलब electrical energy to mechanical energy convert होती थी electric generator में आप mechanical energy देंगे बदले में electrical energy लेंगे मतलब the device that converts mechanical energy into electrical energy is called electric generator और इसी को हम dynamo भी कहते हैं, ओके, the device that convert mechanical energy to electrical energy and this is called dynamo और electric generator, clear है बेटा, ओके, और इसमें flaming का right hand rule लगता है, इसमें क्या लगता है बच्छों, flaming का right hand rule, तो पहले आप जो है electric generator यहाँ पे देख लो, मेरे पास यही मिल जाता है generator, तो मैं आपको show कर देता हूँ, electric generator वाला process थोड़ा सा, तो उसमें clear हो जाएगा, यस, यह है, एक अच्छा वीडियो है, electric generator का, AC generator हुआ करते थे और लोग जो है, इसके अंदर petrol से डाल करके, AC generator अपने अपने घर में रखा करते थे, आज कल inverter आ गए है, तो inverter क्या करता है, थोड़ी सी power को battery को store कर लेता है, और उस storage battery से अपने अपने घरों में lightning मिलती रहती है, बट पहले AC generator चला करते रहे, तो लोग अपन current generate होती थी, अभी आप देखोगे कि कैसे generate होती थी, ठीक है ना, बट अभी के time में पूरा AC generator हट गया है, अभी AC generator कहां पर use होता है, आपने देखा होगा, शादी बारात में जब जाती है, तो सबसे last में एक जो होता है, ठेले के ऊपर जो है, एक green से color का एक machine रखी रहती है और उसमें बहुत जोर-जोर से वो घूमता है, उसका rotor, रोटेटर उसका बहुत जोर-जोर से घूमता है, yes or no, देखा है, शादी बारात में एकदम end में एक rotator बहुत जोर से घूमा करता है, देखा आप लोगों ने की नहीं देखा, ना सर, हाँ सर देखा है, तो वो जो हो खराब हो है ना, और वो काम करता रहे, तो इसको अपन AC जनरेटर बोलते हैं, वो बड़ा बाला जनरेटर है, जिससे शादी बगरे में पूरी lightning होती है, देखो यह कैसे काम करता है, मैंने नहीं देखा सर, अच्छा आपने नहीं देखा AC जनरेटर, बिलकुल एकदम पीछ रहता है, प्रोटो टाइप जनरेटर जो होता है, और उसी से पूरी जो है, लाइटनिंग अगरे हुआ करती है, ठीक है, वेट, मैं आपको दिखा देता हूँ, उसका कलर किस तरीके से जो होता है, साथी टाइप कर लेती है, यह तो एकदम यह जो है, ऐसे मार्केट में पहले आया करते रहे हैं, अभी यह तो बहुत अच्छे वाले हो गए हैं, अपने अहां जो होते हैं, बड़े वो गंदे से दिखा करते हैं, एकदम, हाँ सर, मैंनत देखा है, अभी मेरे बड़े बही साथी थी, अरे बाव भाई, तो उसमें जो यूज होते हैं, ठीक ना, हाँ ठीक है, तो अब इसमें यहां पर दिखाई नहीं दे रहा है, वो ग्रीन से कलर का हुआ करता है, एकदम लास्ट में जो होता है, और बड़ा भेंकर धुआ फेकता है, क्योंकि वो डीजल से चलता है, तो उसमें डीजल बर्न होता है, इस टाइप का होता है, बच्चों, यह बहुत सुंदर साफ सुतरा है, इसको यह लोग यूज करते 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 एक दम गंदा घर डालते हैं, तो इस बज़े से इतना साफ आपको नहीं दिखा दिखा देगा, एक दम काला हो जाता है ठीक ना, डार्क ग्रीन कलर सा का समझ में आता है, यह इसी टाइप का आपके जनरेटर, एसी जनरेटर रखा करता है, हाँ यह है, यह है, यह वाला है, इस टाइप का अपने इंडिया में जो है, आप लोग को देखने को मिलेगा, ठीक ना, यह है भईया, एसी जनरेटर, इस तेजी से गुंता रहता है और फिर इससे बिजली बना करती है ये एकदम पीछे वाली गाड़ी में रहता है ये देखो इसमें धूआ निकलने के लिए चिमनी भी दी गई है कई जगे चिमनी इस तरफ रहती है आडे तेरचे रहती है बड़ी दिक्कत होती है जो लोग पीछे शादी वगएरे निकलते समय जो बाजियों में खड़े हो जाते हैं गाडिया वगएरे तो बहुत जोर की खासी वगएरे आने लगती है क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा बड़ा पंजेन टाइप का डीजल के जलने का धुआ निकला आप बड़्ान भी जोगे स्गे थना है कि टूलिजल जब टॉरिशत चाहां टाप्ट हैस निकलादंट प्रफिट्रश टीश चाहां वबड़़् द्रीजल बडर्यूटरिईर गेख दी एन ट्रिप्म तॉरा इस आइस टुटमल पावर स्टेशन है यहाँ भी थर्मल पावर स्टेशन में एसी जनेरेटर यूस किया जाएगा इलेकरिसिटी बनाने के लिए नुकलियर नुकलियर पावर स्टेशन देखो बच्चो यह AC जनेरेटर का बॉक्स पोटेबल जनेरेटर जो घरों में आजकल यूज करते हैं अभी इन्वर्टर आ गया है पहले यह यूज करते थे तो यह कैसे काम करेगा स्विच आन कर दिया अब देखो अंदर क्या है हाँ अब इन पार्ट को देख लो बच्चो यह है जो पार्ट आपके दिख रहे हैं यह आपका है यह जो पार्ट आपका दिख रहा है ब्लू कलर में है यह नौर्थ पोल है मैगनेट का यह साउथ पोल है रेड कलर में और यहाँ पर जो यह जो रिंग दिख रही है अच्छे और हम यहां से इसको घुमाते हैं और यहां पर AC current generate होगी. An AC generator is a device used to convert mechanical energy into electrical energy. Yes, that is a device to convert mechanical to electrical energy. मतलब mechanical मतलब हाथों की energy को शारीरिक energy या किसी भी प्रकार के काम की energy को यह जो electrical energy बदलेगा. It was originally designed by a famous physicist Nikola Tesla. Working of an AC generator is based on the principle of electromagnetic induction. According to... हाँ देखिए बच्चो अब यह electromagnetic induction है मतलब magnet से electricity current करना तो मैंने बताया था कि अगर आप किसी magnet को आँगे पीछे ले करके जाओगे या coil को आँगे पीछे ले करके जाओगे तो कोई भी तो आपका current बनेगी देखना इसमें galvanometer current शो करेगा. अब फ्लैमिंग right hand rule को आप यहां से समझ लीजिए. यह बहुत important है. यह आपका right hand है. अब जैसे जैसे बनता जा रहा है आप ऐसे अपने हाँ हाथ के उंगलियों को range करते जाईए. देखे पिछला वाला left hand था. यह वाला right hand है. समझ गया ना? तो इसमें आप क्या देंगे? इसमें आप motion देंगे और field देंगे. मतलब coil को घुमाएंगे magnetic field में. तो आपको बदले में क्या मिलेगी? current मिलेगी. इस current को बोलते हैं induced current. याद रखिएगा यह जो current होती इसको induced current बोलते हैं. ठीक है? देख लिया बच्चों आप लोगों ने? yes sir lenses law can also be used to find the direction of current in the coil let us now see the construction of an AC generator अश्योंजिक्ट कि अचिज्ट को अचिजी अचिज अचिज एग आग आगेज आगे इंच आगेजू और संद एखड हैं और लाजिए टोष ऑुल प्ला इंचे अचागोश्ट अचिज्ट एषन्जonton tenían आर्ट रंचोर कोप़र विरो इस रप्त गौ सी एंजब आप्तर सiken डिवित दो प्रिप्यशन आप उस्मिंग आपाने तो इस सलिब каким सτो तो जब कर रंचες इंप्राइ देफ्ट लिफ टेफिर एंपरीज कि अव्रपस्ट लुट इंप लाज प्रश इफ लडंप आप्ने घज अज़ एंगर यंप तो इंप लिफ इंध रूनेल कीज़् एंपर लाज है व फो देई प्रॉब टो यंप अजुद इंड आ एं अर्मट्टर इो अ की अ देखें बच्चों किस तरीके से कोई रोटेट होती है और यहां पे गलवनोमेटर में आपको करेंट की प्रेजन्स दिखाई दे रही है डू था जी कि आपको कि लिखगा लग। ले थे रहएंज़ाद की इस तरीक मेंजिग नॉड़का लगा जिख। लाजयं ट्र फीस लिखनग ग। टिव सुन है कि दिखा लगव चांचल में जा मैं जा सनके रव़साब टीजिए Kathy Kanya street therefore the flux linked with the coil keeps on changing with time as a result and he mf isn't used isn't an induces an electric current in the coil as the two ends of our mature are connected to an external circuit and electric current stars flowing through it this current is detected by the galvanometer connected in the external circuit due to change in relative position of the armature coil the direction of current throwing in each arm of the armature coil keeps on changing and hence the current so obtained is alternating current to understand the generation of alternating current more clearly let us mark one arm of the armature as green and the other as pink as per the Fleming's right hand rule the direction of current in the arm marked as green is outward and in the arm marked pink is inward after rotating half turn in anti-clockwise direction the direction of current in green arm becomes inward and that in the pink arm becomes outward thus after every half turn the direction of current changes and as a result alternating current is generated if we plot a graph between the induced emf and time we will observe that the induced emf shows sinusoidal behavior it can be seen from the graph that the direction of current keeps on changing with time which again alternating nature of induced current in the end so coil को आप जो है घुमाएंगे जिससे कि ये पूरा का पूरा system जो है यहाँ पर ये जो दीखरा आपको ये घुमेगा बागी part नीचे चला गया और ये घुमेगा तो आप क्या देंगे mechanical energy देंगे और बदले में आपको क्या मिलेगी electric current मिलेगी that is called electrical energy clear हुआ hello बच्चों clear हुआ yes sir ठीक है तो पढ़ते हैं electric generator क्या होता है स्वास्ती पढ़िए the structure of electric generator the structure of electric generator is similar to that of an electric motor in case of an electric generator a rectangular armature is placed within the magnetic field of a permanent magnet the armature is attached to wire and is positioned in way that it can move around an axle when the armature moves within the magnetic field an electric current is induced the direction of induced current changes when the armature crosses the halfway mark of its rotation thus the direction of current changes once in every rotation due to this the electric generator usually produces alternate current that is AC to convert an AC generator into DC generator a split ring commutator is used this helps in producing direct current okay तो बच्चों यहाँ पर जो है आपका हाँ बेटा बोलो yes कुछ पूछ रहा हूँ yes तो ठीक है बच्चों अब देखिए अगला जो पार्ट है electromagnetic induction वो आपके लिए इतना इंपोर्टन नहीं है ठीक न वो पार्ट आपके लिए इतना इंपोर्टन नहीं है बस इसमें आपको electric generator की working थोड़ी सी बता दी मैंने अब flaming right hand rule जान लीजे बच्चों बिल्कुल वैसे का वैसे है flaming right hand rule अब आप इसमें right hand rule में तीन चीज़ है फिर से अगर यह main finger जो है आपकी this is the direction of magnetic field और thumb अग आपकी जो यह finger आएगी middle finger यह आपकी किसको represent करेगी current को represent करेगी याद रखेगा तीनों को आपको perpendicular arrange करना है तो यहाँ पर पढ़दो बिटा समर्थ पढ़िए rule can be defined as right hand rule पढ़ो stretch he is not in class yes bita he is not in class he is not in class चलो ठीके आप पढ़िए बिटा stretch thumb stretch thumb four finger and middle finger of right hand so that they are perpendicular to each other the four finger indicates direction of magnetic field thumb shows the direction of motion of conductor then the middle finger will show the direction of induced current yes तो यह हो गया बच्चो magnetic iska right hand thumb rule राइस्वाली framing right hand rule ठीक ना अब इसके बाद electrical domestic supply है इसको आप खुद से पढ़िए और next class में में आपको थोड़ा सा बताऊंगा है domestic electrical supply and short circuit and overloading के बारे में short circuit and overloading थोड़े से important है इनको हम next class में देखेंगे ठीक है बच्चों clear है सब कुछ है ये सर्फ ओके homework note कर लिजे आपको जो है complete करके लेकर के आना है क्या आपको ncrt की in text and text exercise करके लेकर के आना है ठीक है कर दो कर दो कर दो है